बिक्रू कांट से पुलिस सीख ले रही है जमानत पर बहर आए अपरादियों की लिस्ट तयार की जा रही है पुलिस ने कोट में वो पुलिस ने कोट में सौपी है और इनकी जमानत रद करने की अर्जी कोट में लगाई गई है नीरज हमारे सहियोगी इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर जोड़ चुके हैं नीरज लिस्ट में कितने अपराधियों का नाम है कोट में जो अर्जी दी गई है ज़माना तरद करने की उसमें 33 अपराधियों के नाम बताया जा रहे हैं क्या और भी लिस्ट तयार हो रही है अब देखिए अभी को जानकार मिल पाई है जिस तरीके से विकरू कार्ण में सामने आया है विकात रुबे चुकी पहले उसके उपर इतने सारे मुकर्ण में लगे हुए थे लेकिन उसके बाद भी उसको किस तरीके से तमाम मामलों में बेल मिली हुई थी कर्च कई मामलों मरीहा चुपा था और खुले आम वो गाउं में रह रहा था तो इन चीजों से शीक लेते हुए अभी फिलहाल के पुलिस ने 33 अपराधियों की चिनित करके उनकी जामारत निरज कराने के लिए कोर्ट में अरजी दी है ताकि इस तरीके के बदमाज जो है अपराधी जो है वो बुले में ना रहें और ऐसे मामलों की पुल्रवती ना हो सके निरज ये जो 33 अपराधी हैं ये किन-किन मामलों में इनके उपर मुकदमे दर्ज हैं और लिस्ट बनाते वक्त आखिर किन बातों का ध्यान रखा जा रहा है कुछ ऐसे अपराधी जिनके उपर संगीन मुकदमे दर्ज हैं जो जमानत पर बाहर घूम रहे हैं उनके खिलाफ ही ये कारवाई की जा रही है उन लोग के उपर ये कारवाई की जा रही है उनको अशूम बताया जा रहा है कि उनका बाहर जेल से बाहर रहना यहां के लिए ठीक नहीं है इसके चलते इस तरीके के कारवाई की जा रही है जी चलिए बहुत बहुत शुक्रिया नीरे इस तमारे जानकारी के लिए हमारे सहियोगी बता रहे थे कि संगीन मामलों में जिनके उपर मुकदमे दर्ज हैं और जो इस वक्त जमानत पर रहा हो चुके हैं और वो बाहर घूम रहे हैं ऐसे अपराधियों की लिस्ट तयार की गई है तैतीस अपराधियों की जमानत रद करने की अर्जी जो है कोट में दी गई है अब ऐसे ऐसे अपराधियों की लिस्ट जो है पुलिस तयार कर रही है जो जमानत पर रहा चल रहे हैं और कई धाराओं में उनके उपर मुकदमे दर्ज हैं ऐसे अपराधियों की जमानत रद करने की अपील जो है पुलिस की तरफ से की जा रही है